हेलो फ्रेंट वेलकम टू नॉलेज़ केमपल्स यह हमारा इंफिनाइट सीरीज का थर्ड वीडियो है और इस वीडियो हम देखने वाले हैं लैविज टेस्ट लैविज टेस्ट का सब्सक्राइब हम कंडिशन देखते हैं कि इस टेस्ट का कंडिशन क्या है कि यूए अपको और पास आएगा उसमें न से मलिप्लाई करेंगे उसके बाद जो हमारे पासFraction दミन कालेंगे लिमिट निकालने के बाद हम देखेंगे लिमट का वेलिव क्या रहा है अगर लिमिट का वेलू जो य है अगर ल हमारे और यह हमारे ग्रेटर इन ऑन साधनें हमारा एंड लेविश्टेस्ट हम यूज कब करते हैं जब हमारा DLMR ratio test fail हो जाता है DLMR ratio test कब fail होता है जब L equal to 1 होता है अभी लास्ट वीडियो हमने DLMR ratio test एक आता आप वो देख सकते हो तो लेविश्टेस्ट is used when DLMR ratio test fail and डूसरा एक condition क्या है या तो fail हो जाए तब आप यूज़ कर सकतो या दूसरा कि जो आप even upon even plus one ये जो आपका fraction आएगा उसमें e, e हमारे involved ना होना चाहिए ठीक है अगर e अगर involve हो जाता है हमारा उस fraction में दिन हम क्या करेंगे logarithmic test यूज़ करेंगे पर हमारे involved है थम लगराद्मिक test यूज़ करेंगे log test इसको बोलते हैं अगर नहीं है हम lavish test यूज़ करेंगे तो यह question है इसमें लिखा हुआ है summation n equal to 1 to infinite and 1 upon root n plus 1 minus 1 यह हमारा question है n इसका हम में क्या आप find out करना है कि यह convergent है या divergent है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यूएं यूएं क्या है यूएं यह है आपका यूएं इकल to 1 upon root under n plus 1 minus 1 ठीक है यह आपका यूएं हो गया and find out करेंगे यूएं प्लस 1 यूएं प्लस 1 simply n equal to 1 plus n को n plus 1 से replace कर देना है तो आप पर अगर n plus 1 करेंगे रूट में हो जाएगा n plus 2 and minus 1 and अब आपको क्या करना है un upon un plus 1 यह find out करना है तो un upon un plus 1 क्या हो जाएगा कि root under n plus 2 minus 1 and root under n plus 1 minus 1 यह हो गया आपका un upon un plus 1 अब आप क्या करो कि उपर में root n common लो root n अगर आप common ले तो यहाँ पर आपको क्या बच जाएगा root में 1 and बाहर चला गया 1 plus 2 upon n sorry minus यहाँ पर क्या बच जाएगा 1 upon root n क्यों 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 जैसे multiply करो root n से root n cancel 1 हो जाएगा and यह जैसे अंदर जाएगा यह यहाँ पर n हो जाएगा and यह 2 वैसे ही denominator में अगर आप root n अगर आप common लेते हो तो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर हो जाएगा root के अंदर n तो बाहर चला गया 1 plus यह जो term बसता है उसके नीचे आपका क्या जाएगा n 1 upon n minus 1 upon root n यह आपका root n रूट n cancel तो आपका हो जाएगा यह term 1 plus 2 upon n minus 1 upon root n डिवाइड में जाएगा 1 plus 1 upon n minus 1 upon root n अब आपको क्या करना है पहले तो आपको यह चेक करना होगा कि ड्ला मेरे स्यू टेस्ट आपको फेल होता है यह नहीं क्योंकि जब तो फेल नहीं हो तो आपका लैविस्टेस चूज नहीं करोगा पहले आप उसको ड्ला मेरे स्यू टेस्ट देखते हैं तो लिमिट n tends to infinity un upon un plus 1 तो लिमिट n tends to infinity un upon un plus 1 क्या है यह वेल्यू है आपका तो आप इसको लिख दो 1 upon 1 plus 2 upon n minus 1 upon root n फिट दिवाइड में है root में 1 plus 1 upon n minus 1 upon root n अब आपको इसका क्या करना है लिमिट find out करना है अब आप देखो कि अगर n equal to infinity put करते हो तो यह जो आपका fraction है यह undefine होता है यह नहीं तो खचेए यह यह नहीं हो रहा है क्योंकि 1 upon infinity zero 1 upon infinity zero यह 1 upon infinity zero student यह लिख बचेगा फिए कॉपर में फिट नीचे में फिट मीं और टेमिन्स क्याइस क्या वन और वान रहा है क्यूंकि यह infinity put कि क्या only turn यह भी 0 यह टर्म ही आटक है और इसमें अगर आप infinity पूट करते हो तो 2 उन्फिनिटी जिरो हो जाएगा यह वन पॉन प्लस 0 अब यहां पर भी जिरो हो जाएगा यहां पर भी 0 हो जाएगा 1 प्लस 0 वन हो जाएगा इट मिन्स निम्रेटर में में 1 and denominator में 1 equal to 1 अब आप देखो आपने DLMA ratio test apply किया DLMA ratio test यही तो है UN निकालेंगे UN plus 1 निकालेंगे UN upon UN plus 1 का limit देखेंगे अगर limit का value अगर 1 आता है तो हमारा DLMA ratio test fail हो जाता है जब हमारा DLMA ratio test fail हो गया तब हम क्या करेंगे LEVIS test देखेंगे LEVIS test में क्या करना है कि UN upon UN plus 1 में सब minus 1 करेंगे ठीक है तो आपका UN यह था UN upon UN plus 1 इसमें सब minus 1 करते हैं तो root under n plus 2 minus 1 upon root under n plus 1 minus 1 और यह minus 1 तो आपका हो जाएगा root under n plus 2 minus 1 minus root under n plus 1 plus 1 यह multiply हो जागा सिद्धा and root under n plus 1 minus 1 तो यह आपका plus 1 minus 1 cancel हो गया and आपका बचेगा n plus 2 minus root under n plus 1 upon root में n plus 1 minus 1 तो यह आपका आगे UN upon UN plus 1 minus 1 and आपको क्या करना है अब इसमें n से multiply करना है LEVIS test में यह तो करते हैं यहाँ पर आपको DLMA ratio test fail हो गया test fail and अब यहां से LEVIS test से start किया है और आगे देखते हैं तो यह हमारे UN upon UN plus 1 minus 1 यह था और इसमें हमें क्या करना है n से multiply करना है तो n से multiply तो करना है उसके पहले अब आपको क्या करना होगा इसको तो तो रिसनलाइज करते हैं क्योंकि यह फ्रैक उपर पावर में है तो रिसनलाइज करने के लिए क्या करना होगा कि इसको रिसनलाइज कैसे करते हैं ऐसे करते हैं n प्लस 2 माइनस 1 n प्लस 1 है इसको क्या करेंगे उपर नीचे इसी के टम से multiply करेंगे लेकिन माइनस के ज़िए क्या होना चाहिए प्लस तो n प्लस 2 प्लस रूट अंडर n प्लस 1 n2 में रूट में n प्लस 2 प्लस n प्लस 1 ठीक है इसको हमने रिसनलाइज कर दिया अब हम क्या करना है इस वाल टर्म को रिसनलाइज करेंगे तो इस वाले टर्म को भी होई करेंगे रिसनलाइज कैसे करेंगे बस इसी टर्म से up 2022 न wonders में ग्रलाइए टो यह हो गया 1 1 1 üzन यह खीया इसी टर्म को प्लाट में चेंज करको आज बहूं सहीNews इसको plus change कर गा माइनस कर गा plus उपानिप्र से यहां पर multiply कर दिया then इस वाले term को रस्निलाइज करने के लिए इस तर्म को माइनस कर गाल प्लस जिंद गा उपानिप्र मिल्टिप्लाइज कर दिया ताकि यह कट जाए ट्रेम्ट हमारे हो यह, तो देखे, रिस्निलाइज कोने से क्या फैटा हो, कि यह देखे, A-B into A-B, यह आपका फ्रॉमला बोग हो गया, A-B-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A numerator हो गया, denominator में देखो क्या होगा, कि यह, A-B and A-B, इसका भी होगा, A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A यह हो गया, यह होगा, a²-b² होता है, तो यह इसका स्क्वाइर तो कर दिया, minus b², इसका स्क्वाइर किया, यह minus multiply में है अभी नो, यह अंदर जाएगा, इतमेंज अगर हम bracket आते हैं, यह minus हो जाएगा, ठीक है, तो minus n, minus 1 है, तो यह 2 minus 1, 1 हो जाएगा, and यह plus 1, minus 1 कैंसल, 2 minus 1, 1, it means 1 into root under n plus 1, plus 1, and नीचे में देखो, plus 1 minus 1 कैंसल, n into root under n plus 2, plus root में n plus 1, यह n से यह n कैंसल, क्योंकि उपर में, यह उपर में ही तो है, यह n से यह n कैंसल, numerator में क्या बच्चा, root n plus 1, plus 1, and numerator में root में n plus 2, plus root में n plus 1, अब आपको क्या करना होगा, root n common लेना है, root n अगर आप उपर common लेते हो, तो उपर में आपको क्या बच्चा जाएगा, यहाँ पर n आपको बाहर चला गया, तो 1 plus 1 upon n, 1 plus 1 upon n, plus 1 upon root n, यह आपका numerator होगा, numerator में भी same, root n अगर आप common लेते हो, तो यहाँ पर हो जाएगा, root में 1 plus 2 upon n, plus root में 1 plus 1 upon n, यहाँ पर आपने n common ले लिया, इसमें से भी root n common होई, यहाँ पर बचा 1 plus 2 upon n, यहाँ पर बचा 1 plus 1 upon n, यह root n से root n cancel, तो आपका होगया, 1 plus 1 upon n, plus 1 upon root n, अब आपको, आपने क्या किया, n into un upon un plus 1 minus 1, यह आपने find out कर लिया, तो यह आपने अपने क्या करना होगता है, इसका limit find out करना होता है, तो इसका अगर हम लिमिट निकाले, limit n tends to infinity, n into un upon un plus 1 minus 1, तो अगर आप इसका limit find out करोगे, limit n tends to infinity, root में 1 plus 1 upon n, plus 1 upon root n, denominator में 1 plus 2 upon n, plus root में 1 plus 1 upon n, तो अगर आप n equal to infinity put कर दो, यह वाला term 0 हो जाएगा, and 1 upon n 0, root 1 बचेगा, it means 1 plus 0, यह वाला term तो 0 हो गया, तो उपर में आपका 0, sorry, 1 आ रहा है, and निचे में देखो, कि अगर आप इस वाले term को अगर पुट करते हो, तो 1 upon infinity 0, तो 1 plus 0, it means 1, and इसमें अगर आप पुट करते हो, 2 upon infinity 0, and 1 plus 0, 1, 1 plus 1, it means आपका क्या आ रहा है, 1 upon 2, and 1 upon 2, it means क्या है, less than 1, and अगर आपका यह limit, 1 upon 1 plus 1 minus 1 into n का अगर limit, less than 1 आता है, it means हमारा यह जो series है, क्या है, divergent, divergent है, divergent किस test के साब से है, ravis test के साब से, क्योंकि हमारा DLMI ratio test फेल हो गया था, क्योंकि हमने जब इसका limit निकाला था, 1 upon 1 plus 1 का limit, तो वो limit equal to 1 आ रहा था, तो वो fail वाट, हमने ravis test यूज़ किया, and इसमें इसका limit क्या है, less than 1, it means यह series हमारा क्या, divergent है, I think आपको ravis test समझ में आए, इसको कभ यूज़ करते हैं, कैसी यूज़ करते हैं, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, आपको यूज़ करते हैं, कैसी यूज़ करते हैं, कैसी यूज़ करते हैं,